तमिलनाडु के डिंडीगुल में प्राइवेट हॉस्पिटल में आग लगने से छह लोगों की मौत हो गई और सभी अस्पताल के लिफ्ट में बेहोश मिले थे। इनमें एक नाबालिग भी शामिल है। पुलिस के मुताबिक घटना रात नौ बजे की है। त्रिची रोड स्थित ऑर्थोपेडिक केयर सिटी हॉस्पिटल के रिसेप्शन एरिया में आग लगी थी, जो पूरी बिल्डिंग में फैल गई थी। घटना के दौरान अस्पताल में 30 से ज्यादा मरीज थे। आग की घटना की जानकारी मिलते ही रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया था। मरीजों को 10 एंबुलेंस से नजदीकी अस्पतालों में शिफ्ट किया गया था। पुलिस ने बताया कि लिफ्ट में मिले सभी लोगों को डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ले जाया गया था। वहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया और अन्य मरीजों का अस्पताल में इलाज जारी है।